नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मोनिका गुप्ता और आप देख रहे हैं Har Khabar. Dr. Meena Mahajan पिछले दो दशकों से आध्यात्मिक मार्गदर्शक हैं, जो वंचित लोगों की निस्वार्थ सेवा कर रही हैं। Dr. Meena Mahajan गरीब और जरूरतमंद लोगों के जीवन को अभावों से उभारने में लगी हुई हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
Dr. Meena Mahajan पिछले 26 सालों से आध्यात्मिक मार्गदर्शक है। आपको बता दें कि Dr. Meena Mahajan गरीब एवं जरूरतमंद लोगों के जीवन को अभावों से उभारने में लगी हुई है। Dr. Meena Mahajan गरीब परिवार जैसे घुमंतु समाज और पिछड़ा वर्ग के लिए राशन सहित कई जरूरती चीजें मुहैया करवा रही हैं, बल्कि जरूरतमंद बच्चों के लिए शिक्षा का भी अलख जगा रही हैं। Dr. Meena Mahajan ने कोरोना महामारी के दौर में सैकड़ों लोगों को राशन किट वितरित की। साथ ही Delhi के विभिन्न इलाकों में कई होप यानी कि help other people eat food courts लगाए और जरूरतमंद लोगों को खाना पहुंचाया। कोरोना काल के दौरान एक लाख कोरोना योद्धा तैयार किए। Dr. Meena Mahajan का मानना है, जरूरतमंद लोगों की सहायता करने की शक्ति आध्यात्मिकता से मिलती है। Dr. Meena Mahajan ने कहा कि हमारी संस्था से लगभग एक मिलियन लोग जुड़े हैं। साथ ही सिद्धि फाउंडेशन ने चंदौली जिले में कई गांव अडॉप्ट कर रखे हैं। Dr. Meena Mahajan को कई पुरस्कारों से भी नवाजा जा चुका है। Dr. Meena Mahajan एक एस्ट्रोलॉजर भी हैं।
तो वहीं Dr. Meena Mahajan ने हमारे संवाददाता कंचन कुमार से खास बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
आज हम बात करेंगे Dr. Meena Mahajan से, जो पिछले 26 सालों से लोगों को आध्यात्मिक की तरफ ले जाने का प्रयास कर रही हैं। मैम से करीब एक मिलियन लोग जुड़े हुए हैं। आइए जानते हैं Dr. Meena Mahajan से उनका सफर कैसा है। मैम, अध्यात्म क्यों?
सबसे पहले तो थैंक यू कंचन, अ, मुझे ये मौका देने के लिए कि मैं आपसे अ, अपने सब्जेक्ट से जुड़ी बात कर रही हूँ। देखिए, आध्यात्मिकता ही हमारे जीवन का मूल सत्य है। ये अलग बात है कि जब हम आध्यात्मिकता के बारे में बात करते हैं तो बहुत सारी भ्रांतियां इसके साथ जुड़ी हुई हैं और लोग अलग-अलग तरह से इसको सोचते हैं। कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि जब कोई जीवन में बहुत बड़ी समस्या आए तो हमें आध्यात्म की ओर जाना चाहिए, और ऐसी जुड़ी हुई बहुत सारी भ्रांतियां हैं जो आध्यात्मिकता से कहीं भी मेल नहीं खाती। तो 26 साल पहले जब मैंने अपनी यात्रा शुरू की तो मेरी जीवन की यात्रा का एक ही उद्देश्य बन गया कि मैं आध्यात्मिकता का सही मतलब लोगों तक पहुंचाना शुरू करूं।
मैम, आजकल की जो यूथ है, जैसे कि 20 से 30 प्लस की अगर हम बात करें मैम, उनको अभी से बीमारियां लग जाती हैं। मैम, उसमें आध्यात्म का क्या रोल है?
देखिए, सबसे पहले तो हमें ये जानने की ज़रूरत है कि स्पिरिचुअलिटी या आध्यात्म कोई 60-70 साल या रिटायर होने के बाद करने की चीज़ नहीं है, क्योंकि आध्यात्मिकता सिर्फ भजन कीर्तन करना नहीं है। आध्यात्मिकता आपका, आप क्या सोचते हो, आप कैसे खाते हो, कैसे बैठते हो, कब सोते हो, कब उठते हो, ये सब आध्यात्म में ही आता है। आजकल अगर मैं देखूं तो जब से ये कॉरपोरेट कल्चर शुरू हुआ है, बीपीओ कल्चर शुरू हुआ है, तो बच्चे सूर्य अस्त के बाद ही उनका जीवन जो है शुरू होता है, नाइट शिफ्ट्स होती हैं। जबकि हमारे पूर्वजों ने कहा और हमारे शास्त्रों ने कहा कि सूर्य ढलने के बाद हमारी एक्टिविटी थोड़ी सी कम हो जानी चाहिए, खाना पीना, एक्टिविटी, बाहर जाना थोड़ा कम हो जाना चाहिए। यूजुअली लोगों का ये भी मानना है कि स्पिरिचुअलिटी का, आध्यात्मिकता का हमारे भौतिक जीवन से कोई लेना देना नहीं होता। मैं ये कहती हूँ कि हमारा भौतिक जीवन और हमारा आध्यात्मिक जीवन बिल्कुल साथ साथ में चलता है। इसमें एक बैलेंस की ज़रूरत होनी चाहिए। जो आप भौतिक लेवल पर कमाते हैं, जो आपके रिश्ते होते हैं, जो आप पैसा कमाते हैं, आध्यात्मिकता आपको उस पैसे को ठीक से रखना सिखाती है। आप सोचिए कि आपने कुछ पैसे कमा लिए और वो पैसा चला गया आपका अस्पतालों में, आपका शरीर बीमार हो गया और वो सारा पैसा आपके इलाज में जा रहा है। यानी कि जब तक आपका शरीर ठीक नहीं होगा, आपका मन ठीक नहीं होगा, आपके रिश्ते ठीक नहीं होंगे, आपका अपना व्यवहार ठीक नहीं होगा, तो आप पैसा कमाकर करेंगे भी क्या? हमारे वेदों और उपनिषदों में हमेशा एक बैलेंस्ड लाइफ की बात की गई है, यानी आध्यात्मिक जीवन और भौतिक जीवन में एक बैलेंस, यानी समभाव जिसको हम कहते हैं ना कि आ, ना ज्यादा दुखी हो ना ज्यादा सुखी हो, पानी की तरह रहें, बिल्कुल गो विद द फ्लो. इस तरीके का जब आपको ट्रेनिंग दी जाती है आध्यात्मिकता के थ्रू, तो आप जीवन में हर परिस्थिति को फेस करना सीख जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
आजकल की जो यूथ है, जनरेशन है, मैम उसके पास समय का बहुत अभाव है, समय नहीं है, तो क्या बिना पूजा पाठ करे वो स्पिरिचुअल की तरफ जा सकते हैं?
आ, मैं बिल्कुल नहीं बोलती 20 साल के बच्चे को या 30 साल के युवक को कि आप पूजा पाठ करें या एग्जाम से पहले आप एक घंटा मंत्रों का जाप करें, नहीं। लेकिन जो हम प्रोसेसेस सिखाते हैं, यानी अगर आप बच्चे को प्राणायाम सिखा दें, अगर आप बच्चे को थोड़ा सा 10 मिनट का ध्यान सिखा दें, अगर आप उसको एक अच्छा माहौल दें, अगर आप उसका आहार अच्छा रखें। देखिए, हम सबको पता है कि आप अगर अपने बचपन की भी बात याद करें तो एग्जाम के दिनों में आपका आहार आपकी माँ अपने आप ही बदल देती थी।
हम सबको ही अपने अंदर से ज्ञान होता है कि हमें आ, कब क्या चीज खानी है, और हमारा तो कल्चर भरा हुआ है। देखिए, आप एकादशी का व्रत देख लीजिए, आप पूर्णिमा पे देख लीजिए, समय समय पर हमें सिखाया गया है कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना। यूथ के लिए सिंपल चीज, आप सोने से पहले आधा घंटा और उठने के बाद का आधा घंटा आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को हाथ ना लगाएं। यहां से ही आपको डिफरेंस पता लगना शुरू हो जाएगा।
मैम, आप एक सामाजिक संस्था भी चलाती हैं, थोड़ा दर्शकों को उसके बारे में बताइए।
देखिए, जब मेरी आध्यात्मिक यात्रा अपनी चल रही थी और मैं बचपन से सेवा भाव में बहुत ज़्यादा थी, शायद हमारा डीएनए ही ऐसा है कि हमें बचपन से सिखाया गया कि हमारे जीवन का एक दसवां हिस्सा, बेशक वो समय का हो, वो ऊर्जा का हो या वो हमारी कमाई का हो, वो समाज के लिए हमें देना चाहिए। तो जब आ, मेरी यात्रा चल रही थी और बहुत सारे लोग जुड़े और उन्हें समझ में आने लगा कि मैं क्या पढ़ाना चाह रही हूँ, तो आ, हमने ये डिसाइड किया कि क्यों ना हम सब मिलकर समाज की सेवा करें और जो बिल्कुल जो न्यूनतम वर्ग है हमारा, जो under privileged OBCs, SC, STs हैं, जिन्हें शायद एक समय का अच्छा खाना, साफ पानी तक नहीं मिलता, तो हमने सेवा करनी शुरू करी। और सिद्धि का जो संकल्प है, मेरी ऑर्गेनाइजेशन सिद्धि, आ, हमने जो संकल्प लिया हुआ है वो है निष्काम सेवा का। यानी कि जब आप बिना किसी एक्सपेक्टेशन के समाज की सेवा करते हैं, जब हम सब मिलकर, जो सक्षम लोग हैं वो सब मिलकर अपना समय, अपना थोड़ा धन जब समाज को देना शुरू करते हैं, तो यहाँ से एक बहुत ही सुंदर राष्ट्र का निर्माण शुरू होता है।
मैम, अगर जैसे आपकी संस्था चलती है, सामाजिक संस्था है, अगर मैम इससे लोग जुड़ना चाहें तो उसका थोड़ा प्रोसेस क्या है?
आप हमारी वेबसाइट पर जाकर हमारा काम भी देख सकते हैं, स्क्रीन पर दिए गए नंबर से भी हमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आप अपना श्रम दे सकते हैं, आप अपने जो कमाई का एक हिस्सा दे सकते हैं। जिस भी कॉज और इनिशिएटिव के साथ आप जुड़ना चाहें, वो खाने वाला हो या वो बच्चियों का पोषण हो या गुरुकुल हो, बच्चों को पढ़ाना हो, जहां पर भी आपका मन लगे वहां पर आप आकर अपना श्रम भी दे सकते हैं, अपने पैसा भी दे सकते हैं। सो आप सबको मैं बोलूंगी कि आप जरूर जुड़िए, आध्यात्म से जुड़िए, सिद्धि से जुड़िए और अपने जीवन में परिवर्तन लेकर आइए।
तो ये थी हमारे साथ Dr. Meena Mahajan, जो कि एक संस्था चला रही हैं, जो गरीब लोग हैं, वंचित लोग हैं, उन तक अपनी जो सहयोग है वो पहुंचा रही हैं। कैमरा पर्सन उपेंद्र के साथ कंचन कुमार।
तो अगर आप भी गरीब, असहाय, जरूरतमंद लोगों की सेवा करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबरों पर संपर्क करके अपना योगदान दे सकते हैं। नमस्कार।